नमस्ते दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे, शानदार होंगे। दोस्तों बिहार लोक सेवा आयोग इतिहास का सबसे ज्यादा वैकेंसी का सूचना मिल गया है दोस्तों। कहने का मतलब ये है ना, इतिहास का सबसे ज्यादा वैकेंसी इस बार है। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी कितनी है, कौन कौन सा पोस्ट इस बार दोस्तों आपका आ रहा है, कुछ नए नए भी पोस्ट आपका क्रिएट किया गया है दोस्तों। सारा कुछ इस वीडियो में आपको जानकारी देखने को मिलेगा। कब से आपका फॉर्म भरा जाएगा, कौन कौन इस फॉर्म को भर सकता है, सिलेक्शन प्रोसेस का क्या होता है, ए टू जेड सरल भाषा में आपको जानकारी देंगे। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले जैसे कि मैंने बताया, ये दोस्तों बिहार लोक सेवा आयोग है, जिसको bpsc के नाम से जाना जाता है। ये दोस्तों आपका सत्रहवीं bpsc की नई भर्ती है। देखो इसमें टोटल नंबर ऑफ पोस्ट जैसे मैंने बताया ना, सत्रह सौ से ज्यादा आपका वैकेंसी भैया है। पहले आता था एक हजार छह सौ, इससे भी कम दोस्तों, पांच सौ ऐसा वैकेंसी। इस बार इतना नया नया पोस्ट क्रिएट किया गया ना, सत्रह सौ से ज्यादा, हो सकता है कि दो हजार भी हो जाए, मिनिमम सत्रह सौ दोस्तों आपका वैकेंसी रहेगा। ठीक है, कौन कौन सा पोस्ट है? आर डी ओ का पोस्ट दोस्तों देखो तीन सौ तिरानवे आपका वैकेंसी। राजस्व अधिकारी आर ओ जिसको रेवेन्यू ऑफिसर बोलते हैं ना दोस्तों, कभी आप दोस्तों देखोगे, कभी आप बनवाते होगे ना, जैसे दोस्तों आप आ, बिहार में ओ बी सी सर्टिफिकेट आर ओ का सिग्नेचर होता है, रेवेन्यू ऑफिसर जिसको बोलते हैं, दो सौ सतासी पोस्ट। एस डी एम का दो सौ भैया वैकेंसी, सी टी ओ का एक सौ अड़सठ पोस्ट है, डी एस पी का एक सौ छत्तीस समझ लो। इसका अलावा जेलर का पचास पोस्ट हो गया, डी ई ओ का दोस्तों आपका अट्ठाईस से तीस के बीच में पोस्ट रहेगा, बी पी आर ओ का दोस्तों पचहत्तर से अस्सी के बीच में आपका पोस्ट रहेगा, और एम ई आपका एम ई ओ का अंठावन से सत्ताईस, इस अंठावन से साठ दोस्तों। इसके अलावा देखोगे ना तो कुल मिला के अठारह अलग अलग विभागों में आपका वैकेंसी है, सत्रह सौ से ज्यादा आपका वैकेंसी रहेगा। सभी विभागों का डाटा आ गया, केवल एक विभाग का डाटा बाकी है, इसके कारण दोस्तों नोटिफिकेशन आपका रुका हुआ था अभी तक। लेकिन अप्लाई डेट मैं आपको बता रहा हूं, ध्यान समझिएगा। जो अप्लाई होगा ना दोस्तों, आज जो तारीख है मैं बता दूं अठारह सितंबर है। हो सकता है मैं जो वीडियो बना रहा हूं दो घंटे बाद आ जाए, या कल तक आ जाए, या दो दिन बाद आ जाए। यानी दोस्तों ये जो वैकेंसी आपको देखने को मिलेगा, देखो बता रहा हूं, ये दोस्तों आपका अगले चौबीस से अड़तालीस घंटों के अंदर दोस्तों, ठीक है, ये वैकेंसी आपको देखने को मिल जाएगा। यानी दोस्तों आपका हो सकता है कि उन्नीस तारीख या हो सकता है कि बीस तारीख तक आपका वैकेंसी देखने को मिल जाए, क्योंकि आपको अठारह तारीख को ही आने वाला था। तो कुल मिलाकर दोस्तों एक आध दिन का मतलब है, कभी कभी दोस्तों होता है, कभी कभी डिले हो जाता है, तो दो से ज़्यादा से ज़्यादा तीन दिनों में ये वैकेंसी आपको देखने को मिल जाएगा। और ज़्यादा डिले भी होता है तो एक सप्ताह के अंदर ही आपको देखने को मिल सकता है ये वैकेंसी। ये मैंने बता दिया, सब जगह इसका खबर आ गया, ठीक है, पेपर वगैरह में। अब देखो इस वैकेंसी का ऑलरेडी एग्जाम डेट भी घोषित कर दिया गया है कि जो आपका पेपर होगा सत्रह नवंबर का प्री का आपका पेपर लिया जाएगा। अब इसका सिलेबस देखोगे ना, यहाँ पर सिलेबस मैं बता रहा हूँ, देखो सिलेबस है एक सौ पचास क्वेश्चन जो है ना दोस्तों प्री का, ये दोस्तों आपका जी के जी एस से है। इसके अलावा दोस्तों मेंस भी इसमें होता है, उसमें भी देखो समान अध्ययन का पेपर है, समान अध्ययन में दो पेपर आपका लिया जाता है, यानी समान अध्ययन यानी दोस्तों जी के जी एस का वेटेज सबसे ज्यादा है। और अक्सर आप लोग मुझसे पूछते हो कि सर हम जी के जी एस की तैयारी कौन से बुक से करें, मैं आपको बेस्ट सेलर बुक बता रहा हूँ। ये बेस्ट सेलर दोस्तों बुक है पूजा पब्लिकेशन का सामान्य ज्ञान का। ये दोस्तों NCERT और CSAT के पैटर्न पर आधारित है। ये तमाम प्रकार के एग्जाम में काम आएगा। देखो यहाँ पर दोस्तों आप लोग देखो ना बीपीएससी का, ये भी दोस्तों बीपीएससी का वैकेंसी है, इसमें काम आएगा। या दोस्तों अन्य स्टेट गवर्नमेंट का जो होता है ना दोस्तों पीसीएस सर्विस का एग्जाम का तैयारी करो, अन्य जो राज्यों का लोक सेवा आयोग उसमें भी काम आएगा। साथ में दोस्तों अगर आप पुलिस या दरोगा के एग्जाम की तैयारी करो उसमें काम आएगा। एसएससी के तमाम एग्जाम में काम आएगा, रेलवे के एग्जाम में काम आएगा, बीएड एग्जाम, इसके अलावा हाई कोर्ट, मतलब तमाम जितने भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम होते हैं ना सबके लिए दोस्तों ये ऑल इन वन बुक है पूजा पब्लिकेशन का सामान्य ज्ञान का। और दोस्तों NCERT और CSAT इसी पैटर्न में सवाल पूछा जाता है। और इस बुक में दोस्तों देखो अलग अलग आपका जो प्रतियोगी परीक्षा है ना उसका पंद्रह सालों को पूछे गए प्रश्नों पर आधारित ये बुक है। काफी अच्छा दोस्तों, कलर वाइज आप देखो काफी डिस्क्राइब करके दोस्तों इस बुक में आपको सारा कुछ देखने को मिलेगा। शानदार बुक है दोस्तों। बीपीएससी की तैयारी करो तो ये वाला बुक ले सकते हो। कोई भी दोस्तों आप ये बुक लेना है तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड करवा दूंगा, वहां से ले सकते हो, या नदी के बुक शॉप पर जाओगे बुक की दुकान पर वहां भी मिल जाता है। तो काफी शानदार बुक है। चलिए ये दोस्तों मैंने आपको बताया, फी से स्टार्ट करते हैं, सारा जानकारी एक एक करके स्टेप बाय स्टेप आपको देते हैं। जैसे फी में general, B C, E B C, E W S या अदर स्टेट के हैं तो छह सौ रुपया, S C, S T, P H या फीमेल है तो एक सौ पचास रुपया। एज इसमें मिनिमम दोस्तों आप, आपका पोस्ट वाइज अलग अलग एज होता है, तो वो दोस्तों बीस है, किसी में इक्कीस, किसी में बाईस। जब फुल नोटिस आएगा नोटिफिकेशन तब हम आपको बताएंगे, लेकिन ध्यान रखिएगा पोस्ट वाइज अलग अलग हो सकता है। सैंतीस साल मैक्सिमम जनरल के लिए एज है, B C, E B C, general female का तीन साल का छूट मिलता है तो चालीस, एस सी एस टी का दोस्तों आपका पाँच साल का छूट मिलता है तो बयालीस। तो मतलब मैक्सिमम एज कोई समस्या मुझे नहीं लगता कि आपका होना चाहिए, ये बताया। चलो अब क्वालिफिकेशन दोस्तों, कोई भी विषय से दोस्तों आपने ग्रेजुएशन कर रखा है स्नातक, चाहे दोस्तों आप बीए कर रखा आपने दोस्तों, ठीक है, चाहे दोस्तों आप बीकॉम कर रखो या दोस्तों आप साइंस हो, बीएससी आपने कर रखा है, तब भी फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। परसेंटेज वगैरह किसमें इशू नहीं होता है, सारा ऑल इंडिया कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, अदर स्टेट वाले भी बच्चे इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, एज ए जनरल कैंडिडेट। अब समझ लीजिए इसमें दोस्तों फॉर्म भरते समय एक चीज ध्यान रखिएगा, एक तो दोस्तों आप ओबीसी हैं तो अभी से मैं बता दूं ओबीसी का सर्टिफिकेट बनवा लीजिएगा, ठीक है। ये सर्टिफिकेट आप बनवाना लेना है क्योंकि वैकेंसी आएगी तब बनवाएगा तो थोड़ा ज्यादा मारामारी होता है। इसके अलावा दोस्तों ओबीसी है, एससी है या एसटी है, जो भी आप कैटेगरी है, ईडब्ल्यूएस है, जो भी आप बनवा लीजिएगा अपना सर्टिफिकेट। डोमिसाइल एक बनवा लीजिएगा दोस्तों, ठीक है, डोमिसाइल भी चाहिए। बाकी दोस्तों क्वालिफिकेशन का डिटेल्स ऑलरेडी आपके पास होगा, तो ये दो सर्टिफिकेट इंपॉर्टेंट होता है। अदर स्टेट वाले जनरल में आएंगे, जनरल के लिए कास्ट सर्टिफिकेट कोई जरूरत है नहीं, एनसीएल होता है, नॉन क्रीमी लेयर, वो सब देख लीजिएगा दोस्तों, ठीक है। चलो सबसे पहले प्री में आपका सवाल क्या रहता है भैया, डेढ़ सौ क्वेश्चन, डेढ़ सौ नंबर का, दो घंटे का समय, वन थर्टी नेगेटिव, ये जीके जीएस केवल पूछा जाता है। ये दोस्तों एक बुक जो बताया दोस्तों वो ले लो, आप पढ़ते रहो उसको, ठीक है। ये दोस्तों पहला हो गया प्री का।
जो मेंस होता है इसको ध्यान समझिए दोस्तों, इसको समझने की जरूरत है। इसमें हिंदी जो होता है मेंस में सौ क्वेश्चन, जिसके लिए तीन घंटे का समय होता है, ये क्वालिफाई नेचर का होता है, यानी बस पास करना है हिंदी। हिंदी के लिए दोस्तों आपका तैंतीस परसेंट लाना है। पूजा पब्लिकेशन का हिंदी का भी बुक आता है, वो भी चाहते हो तो आप लोग ले सकते हो, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दूंगा, ठीक है। तो हिंदी के लिए क्वालिफाई नेचर है, बस भैया आपको पास करना, तैंतीस परसेंट ला दो, काम खत्म। मेन जो चीज चालू होता है ना दोस्तों यहाँ से, ये जो देख रहे हो ना, ये तीन समान अध्ययन, यानी जिसको समान अध्ययन को हिंदी में, मतलब हिंदी में समान अध्ययन बोला जाता है, जनरल स्टडी बोल सकते हो, जी एस इसको बोल सकते हो, पेपर वन। ये तीन सौ अंकों का होता है, जिसके लिए तीन घंटे का समय मिलता है। इसमें हम बताएंगे क्या क्या सवाल पूछा जाएगा। समान अध्ययन जो पेपर वन है ना दोस्तों, इसमें आपके हिस्ट्री, करंट अफेयर और विभिन्न सवाल रहता है दोस्तों, ठीक है। इसमें बाकी समान अध्ययन एक और पेपर होता है दोस्तों, जी एस पेपर टू जिसको बोला जाता है, ये भी तीन सौ अंक का, जिसके लिए तीन घंटे का समय मिलता है। इसमें आपका क्या पूछा जाएगा भैया, साइंस का सवाल रहेगा, पॉलिटी का सवाल रहेगा राजनीति से, इसके अलावा भूगोल से सवाल रहेगा, और दोस्तों आपका इकोनॉमिक्स है दोस्तों आपका सवाल रहेगा, ये अर्थशास्त्र से आपका सवाल रहेगा ये, ठीक है। तो दो पेपर हो गया तीन सौ तीन सौ का, तीन सौ प्लस में दोस्तों ये तीन सौ, ठीक है। बाकी निबंध भी आपको तीन सौ अंकों का, जिसके लिए तीन घंटे का समय, भैया निबंध भी आपका लिखवाएगा। निबंध क्या होता है दोस्तों, दो पूछा जाता है, एक बिहार रिलेटेड इशू होता है, बिहार रिलेटेड बहुत सारा इशू है। बाकी दोस्तों एक होता है करंट अफेयर से संबंधित कोई इशू चल रहा है दोस्तों, ठीक है, उस पर ये ध्यान रखिएगा। तो ये तीन सौ अंकों का, ये जो तीन सौ तीन सौ तीन सौ आप लोगों ने देखा, तो ये दोस्तों इसी का मेरिट का भैया लेना देना है। प्लस में देखोगे ना एक सौ बीस नंबर का इंटरव्यू भी होता है, यानी दोस्तों कुल मिलाकर एक हज़ार बीस जो नंबर है, तीन सौ के G S paper one, G S paper two तीन सौ, बाकी दोस्तों तीन सौ का निबंध और दोस्तों एक सौ बीस का इंटरव्यू, इसी पर फाइनल मेरिट आपका बनता है। तो एक सौ बीस नंबर का यहाँ पर दोस्तों आपका एक सौ बीस मार्क्स का इंटरव्यू भी होता है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। बाकी जो पांचवा होता है ये वैकल्पिक एक सब्जेक्ट आपको चुनने को दिया जाता है, कोई भी सब्जेक्ट जो आप स्ट्रांग हो जिस सब्जेक्ट में वो चुन सकते हो। तो ये दोस्तों सबसे प्लस पॉइंट ये है। हाँ भैया हमारा मैथ, हमारा जी एस, जो भी आपका साइंस, हिस्ट्री, जो भी आपका सही है, सबसे स्ट्रांग है, वो ले लीजिएगा। ये तीन घंटे किसका समय ये क्वालिफाई करना होता है बस। तो समझ गए हिंदी और ये दोस्तों वैकल्पिक ऑप्शनल, ये क्वालिफाई नेचर का है। बाकी तीन दोस्तों ये इंपॉर्टेंट है, समझ लीजिएगा। तो दोस्तों ये मैंने आपको बताया। हाँ तो कोई छोटा मोटा वैकेंसी थोड़ी आप लोग जाओगे, अधिकारी बनोगे। कौन सा अधिकारी भैया? राजस्व अधिकारी, आर ओ, रेवेन्यू ऑफिसर इसको बोलते हैं दोस्तों। जाओगे कास्ट सर्टिफिकेट, आर ओ का सिग्नेचर होता है, समझ लो ये रहेगा। बाकी दोस्तों S D M, D S P, jailer, हाँ भैया जेलर हैं, बवाल काटोगे, डी ई ओ, समझ लो दोस्तों। तो ये सब बड़ा बड़ा पोस्ट है। इस वैकेंसी का दोस्तों खास बात यही है।
तो शानदार मौका है, इसका फॉर्म जरूर भरिए दोस्तों। ये दोस्तों कब वैकेंसी आपका आ रहा है, कभी भी जारी हो सकता है, अब अगले चौबीस से अड़तालीस घंटों में, उन्नीस तारीख अठारह तारीख का वीडियो बना रहा तो आज भी आ जाए दोस्तों, तो ये कभी भी आपका जारी हो जाएगा, बस चंद आपका पलों का मतलब है। तो ये दोस्तों मैंने आपको अपडेट बताया है, कोई डाउट वगैरह नहीं होना चाहिए। जैसे ही फुल नोटिफिकेशन आपको जारी किया जाएगा सभी कुछ आपको बताऊंगा भैया। नोटिफिकेशन में फुल आपको बताऊंगा कि कौन कौन सा अठारह अलग अलग पोस्ट हैं, कब से अप्लाई हो रहा है, सारा कुछ। हालांकि सारा कुछ तो बता दिया, बस पोस्ट दोस्तों इसमें थोड़ा सा और भी जो अठारह पोस्ट है सब जोड़ के आ जाएगा, और टोटल नंबर ऑफ पोस्ट कब से आपका है और लास्ट डेट ये सब निकल के आ जाएगा। तो एक वीडियो बना देंगे और पिछला कटअप उसमें कवर कर देंगे। इस वीडियो के रिलेटेड कोई भी सवाल, कोई भी डाउट आप कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हो। चैनल को आप लोग जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।